Friends, welcome to my channel safety in pocket. आज हम डिस्कस करेंगे safe storage of flammable liquids. तो इस वीडियो में हम फ्लेमेबल लिक्विड्स को कैसे सेफली हैंडल एंड स्टोरेज करना चाहिए इसके बारे में डिस्कस करेंगे। Before going to the topic हम थोड़ा फ्लेमेबल मटेरियल क्या होता है देखेंगे। तो फ्लेमेबल मटेरियल्स कुछ सब्सटेंसेस होता है जो कि इजीली जलता है और रैपिडली बर्न होता है। तो फ्लेमेबल मटेरियल लिक्विड, गैस और सॉलिड फॉर्म में हमारे वर्क प्लेस में इजीली अवेलेबल होता है। अगर हम वर्क प्लेस में इसे हैंडल एंड स्टोरेज करने के लिए सेफ्टी मेजर्स अप्लाई नहीं करेंगे तो as a result fire and explosion हो सकता है। Examples of some flammable liquids are gasoline, solvents like acetone, alcohols and toluene, paints, paint thinners, adhesives, degreasers, cleaners, waxes, polishes, etcetera. Flammable liquids have a flash point below 37.8 degree Celsius और 100 degree Fahrenheit. तो अभी स्टोरेज सेफ्टी के बारे में डिस्कस करेंगे। तो पहला हो गया फ्लेमेबल लिक्विड्स के स्टोरेज टैंक्स का कंस्ट्रक्शन एंड कंट्रोल प्रॉपरली होना चाहिए। एलपीजी टैंक्स और अदर टैंक्स में जो necessary fittings and safety devices चाहिए उसे प्रोवाइड करना ज़रूरत होता है। Cooling media and devices, safety valves, pressure gauge, temperature gauge, scrubber, label और content indicator, flare, water curtain, toxic exposure sensors and alarms, emergency bypass, safe discharge, safe discharge and collection etcetera ज़रूरत जगह में प्रोवाइड करना चाहिए। स्टोरेज टैंक और कंटेनर में जो लिक्विड्स है उसका नाम और क्वांटिटी क्लियरली मेंशन करना चाहिए। बैरल, कार्बॉयज, ग्लास वेसल्स को safely keep, handle and use करना चाहिए। एसिट अल्टरनेट पावर जैसे कि डीजी सेट हमेशा कूलिंग सिस्टम को रन करने के लिए रेडी रखना चाहिए। तो अभी देखेंगे safe handling of flammable liquids. तो ये हो, हो ये एक गाइडलाइन होता है जो कि loading and unloading of liquids और फ्लेमेबल लिक्विड्स के टाइम मेंटेन करना चाहिए। तो पहला हो गया प्रतिकूल मौसम में काम को अवॉइड करना चाहिए। Trailer trailer tank car top part तक कार का टॉप पार्ट तक सेफ एक्सेस होना चाहिए। फायर एक्सटिंग्विशर्स अवेलेबल करवाना चाहिए। जहाँ पे एयर प्रेशर और नाइट्रोजन जैसे गैस ज़रूरत होता है इसलिए रिड्यूसिंग वाल्व के साथ होज लाइंस अवेलेबल करना चाहिए। प्रॉपर पीपीई पर्सन और पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट प्रोवाइड करना चाहिए। Emergency showers and eye washers provide करना चाहिए। रिसीविंग टैंक में सफिशिएंट स्पेस इंश्योर करना चाहिए। जो वर्कर्स काम करते हैं उन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग देना चाहिए। केमिकल्स का मिक्सअप को अवॉइड करना चाहिए। रूटीन एंड थरो चेकअप करवाना चाहिए।
डिस्चार्ज लाइंस का प्रॉपर आइडेंटिफिकेशन होना चाहिए। फ्लेमेबल लिक्विड्स ट्रांसफ़र के लिए अर्थिंग होना चाहिए। एग्जॉस्ट पाइप में मफलर्स होना चाहिए। ट्रक टैंकर्स में proper brakes and wheel blocks होना चाहिए। और जब लोडिंग एंड अनलोडिंग होता है तभी ट्रक्स टैंकर्स का इंजन स्टॉप पोजीशन में होना चाहिए। फ्लेमेबल लिक्विड्स कंटेनर्स अगर अनओपन होता है तो मॉडरेट रिस्क ऑफ फायर हो, होता है, लेकिन अगर कंटेनर्स ओपन और लीकी होता है तो सीवियर फायर हैजर्ड हो सकता है। इसलिए यूज़ करने से पहले कंटेनर को केयरफुली इंस्पेक्ट करना चाहिए। अगर कुछ डैमेज और लीकी कंटेनर अवेलेबल होता है तो उसे अलग रखना चाहिए। कंटेनर्स को ड्रॉप और रोल नहीं करना चाहिए, उसे केयरफुली हैंडल करना चाहिए। तो ये हो गया जो फ्लेमेबल लिक्विड्स को लोडिंग एंड अनलोडिंग टाइम पे क्या-क्या सेफ्टी मेजर्स लेना चाहिए। तो अभी देखेंगे safety in storage area of flammable liquid. जिस एरिया में फ्लेमेबल लिक्विड्स को हम स्टोर करते हैं उसी जगह में और उसी एरिया में क्या-क्या सेफ्टी मेजर्स होना चाहिए। तो पहले हो गया स्टोरेज एरिया में गुड हाउस कीपिंग होना चाहिए। नेक्स्ट आ गया स्टोरेज एरिया को इम्पोर्टेंट बिल्डिंग से डिस्टेंस में रखना चाहिए और उनके बीच कुछ कंस्ट्रक्शन करना चाहिए जिसकी वजह से इम्पोर्टेंट प्लेसेस फायर प्रोटेक्शन हो सकता है। फ्लेमेबल लिक्विड्स स्टोरेज के लिए बेस्ट लोकेशन होता है एक ओपन एरिया जिसमें minimum wall enclosure with non combustible weather canopies होता है और एक स्टोरी बिल्डिंग बेसमेंट के बिना भी सेफ हो सकता है। जहाँ पे मेन, मेन बिल्डिंग में फायर एक्सप्लोजन का चांसेस होता है वहाँ पे स्टोरेज रूम एक आउटसाइड वॉल के बाहर होना चाहिए और उस रूम को फायर रेजिस्टिंग कंस्ट्रक्शन करके horizontally as well as vertically isolate करके रखना चाहिए। Fire explosion and health hazards कम करने के लिए सभी स्टोरेज रूम वेल वेंटिलेटेड होना चाहिए। सभी potential source of ignition eliminate करना चाहिए, उसके साथ ऑटोमेटिक स्प्रिंकलर्स अवेलेबल करवाना चाहिए। स्टोरेज एरिया में cutting, welding and smoking avoid करना चाहिए। कितने एरिया में कितना नंबर्स ऑफ ड्रम्स और कंटेनर्स स्टोर करना चाहिए उसे कंसिडर करना चाहिए और हाइट ऑफ पाइल्स कितना होना चाहिए जिसकी वजह से हैजर्ड्स ऑफ फायर नहीं होगा उसे ध्यान में रखना चाहिए। सो फ्रेंड्स, ये हो गया स्टोरेज एरिया में क्या-क्या सेफ्टी मेजर्स लेना चाहिए। So this is all about safe storage handling and safe maintenance of storage area of flammable liquids. Please watch, like and share the video and subscribe my channel. Thank you.